हेलो दोस्तों, मेरा नाम है भीम और आज के इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं forced oscillations के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि इससे पहले हमारा forced oscillation के तीन लेक्चर हो चुके हैं। अब इस फोर्थ लेक्चर के अंदर एक तो हमें पहले तो हम लोग एक प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे जो हमने लास्ट टॉपिक पढ़ा था पिछले लेक्चर में एवरेज पावर के ऊपर। फिर उसके बाद में हम लोगों को बस दो टॉपिक और करने हैं, एक तो बैंडविड्थ ऑफ रेजोनेंस और एक quality factor of forced oscillations, है ना। तो उसमें क्वालिटी फैक्टर क्या होगा रेजोनेंस का, बस ये दो टॉपिक और करने हैं। उसके बाद ये forced oscillation वाला टॉपिक भी हमारा हो जाएगा फिनिश, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करते हैं ना, इसमें जो पावर पर बेस्ड क्वेश्चन था, ये आपका आईरोडोव का क्वेश्चन नंबर 92 है, ये आपकी स्क्रीन पे भी मैंने दिखा रखा है, है ना। ये क्वेश्चन पढ़ेंगे क्या लिखा हुआ है। An external harmonic force F whose frequency can be varied, उसकी फ्रीक्वेंसी P हमारे हाथ में वेरी कर सकते हैं, with amplitude maintained constant acts in a vertical direction on a ball suspended by a weightless spring. कोई बॉल सस्पेंडेड है वेटलेस स्प्रिंग है, उस पर फोर्स लग रहा है F जो कि हार्मोनिक फोर्स है। The damping coefficient is eta times less than the natural natural oscillation frequency omega naught of the ball. बोला गया है क्या कि डैम्पिंग कोफिशिएंट जो है R, वो क्या बोला गया है, it is eta times less than the damp less than the natural angular frequency, यानी कि ओमेगा नॉट बाई ईटा है ये, ठीक है। आगे क्या बोला गया, how much in percent does the mean power P developed by the force F at the frequency of displacement resonance. किस फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है, पहले फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है at the frequency of displacement resonance. किस पर होता था, square root of omega naught square minus two R square पर, ठीक है। How much in percentage does the mean power P developed by the force F at the frequency of displacement resonance differ from the maximum mean power P max? Averaging is performed over the one oscillation period. ठीक है, आपको ये बताया है कि परसेंटेज में ये इस फ्रीक्वेंसी पे जो भी पावर आएगी, एवरेज पावर आएगी, वो मैक्सिमम पावर से कितना डिफर करती है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपल हम लोगों ने पढ़ा था, क्या फॉर्मूला पढ़ा था हम लोगों ने किसका, एवरेज पावर का। तो पी एवरेज क्या आती थी, P average is equal to M F naught square R P square upon omega naught square minus P square का whole square plus four R square P square. Root नहीं चढ़ाना, याद रखना, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग को क्या करना है कि सबसे पहले हम एक काम करते हैं, इस, इस वाली फ्रिक्वेंसी यानी कि डिस्प्लेसमेंट रेजोनेंस वाली फ्रिक्वेंसी पे एवरेज पावर निकाल लेते हैं, ठीक है, और फिर उसका डिफरेंस देख लेंगे मैक्सिमम पावर के साथ, ठीक है। तो at P is equal to square root of omega naught square minus two R square, ये एवरेज पावर क्या हो जाएगी, इसमें रखेंगे हम लोग, ये हो जाएगा एम एफ नॉट स्क्वायर, ये आर और पी स्क्वायर की जगह रखते हैं omega naught square minus two R square, फिर अपॉन में यहाँ पर जब हम लोग रखेंगे ओमेगा नॉट स्क्वायर माइनस इसका स्क्वायर, तो ओमेगा नॉट स्क्वायर से ओमेगा नॉट स्क्वायर कट जाएगा, माइनस टू आर स्क्वायर का होल स्क्वायर, यानी कि ये कुल मिला के हो जाएगा फोर आर की पावर फोर, और इधर क्या है plus four R square P square, ठीक है, इतना हो गया। अब इसके बाद हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं M F naught square R और ये omega naught square minus two R square और अपॉन में क्या आ जाएगा ये फोर आर स्क्वायर जैसे कॉमन ले लिया तो ये हो जाएगा R square plus P square. ऐसे इसको लिखा रहने देते हैं। अब मैक्सिमम पावर निकालते हैं। अच्छा, मैक्सिमम पावर कब होती थी? वेलोसिटी रेजोनेंस पर, यानी कि P is equal to omega naught पर, at P is equal to omega naught होती है पी एवरेज मैक्स। तो पी एवरेज मैक्स कितनी आएगी, यहाँ पे ओमेगा नॉट डाल देते हैं तो ये हो जाएगा एम एफ नॉट स्क्वायर, ये आर, यहाँ पर ओमेगा नॉट स्क्वायर, और यहाँ पर ये जब डालेंगे पी की वैल्यू ओमेगा नॉट तो ये कैंसिल आउट हो जाएगा, और यहाँ पे क्या बचेगा four R square omega naught square, ये और ये कट गए। अब इसके बाद ध्यान से देखना, ये वाला टर्म और ये वाला टर्म ये तो दोनों में सेम ही आ रहा है, तो अब हम क्या करते हैं ना, अच्छा साथ के साथ इस पहले वाले में हमारे पास ये तो था ही कि हम लोग पी स्क्वायर की जगह डाल सकते हैं omega naught square minus two R square, तो यहाँ पे जब हम लोग ये डालेंगे पी स्क्वायर की जगह omega naught square minus two R square, तो फाइनली कट पिट के ये omega naught square minus R square रह जाएगा इसके अंदर, तो इसको हटा लेता हूँ और यहाँ पे लिख लेते हैं omega naught square minus R square, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि ये वैल्यू निकालनी है बेसिकली आपको एवरेज ऑफ पी मैक्स से ये कितना डिफर करता है ये एवरेज पावर इन परसेंटेज, यानी कि ये और लिख दूं मैं, बात समझ में आ गई, ठीक है। इतना आप नॉर्मली कर ही सकते हो, एरर निकालने वाले में भी देखा होगा आपने। तो अब इसको हम लिख लेंगे, जब हम इसको लिखेंगे तो ये ये वाली जो टर्म है ये इसमें भी आएगी, इसमें भी आएगी, इसमें भी आएगी, कॉमन आके कट जाएगा, बार बार लिखने की कोई जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे सिंपल लिख देता हूँ मैं वन माइनस ये पी एवरेज की जगह लिख देता हूँ मैं omega naught square minus two R square upon omega naught square minus R square, और नीचे फिर से पी मैक्स है तो इसको वन ही रहने देते हैं, लिखने कोई फायदा नहीं है, इंटू हंड्रेड परसेंट, ठीक है। अब इसके बाद इसी चीज को हम पूरा सॉल्व कर लेते हैं, देखना ध्यान से, ये क्या आएगा, ये आएगा, आ, इसको कर लेते हैं थोड़ा, ये omega naught square minus R square LCM में आया, फिर उसके बाद में ये क्या हो जाएगा ओमेगा नॉट स्क्वायर से ओमेगा नॉट स्क्वायर कट गया, तो ऊपर बचेगा कुल मिला के minus R square plus two R square, यानी कि आर स्क्वायर, ठीक है। इतना काम हो गया। अब इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं ना, मैं कुछ इसका इस एक्सप्रेशन का और यूज लेना चाहता हूँ, तो यहाँ से मेरे पास आ रहा है omega naught upon R is equal to eta, ठीक है। तो यहाँ पे बना लेते हैं ओमेगा नॉट अपॉन आर, कैसे, आर स्क्वायर से डिवाइड कर दो ऊपर नीचे, तो ये बन जाएगा omega naught square upon R square और ये माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा ईटा स्क्वायर, और हंड्रेड परसेंट चल ही रहा है साथ में मल्टीप्लाई में।
तो कुल मिला के जो परसेंटेज डिफरेंस है पावर में वो कितना आ गया, one upon eta square minus one into hundred percent. समझ में आई आपको बात, है ना? सिंपल ही क्वेश्चन है, कुछ नहीं, जो नॉर्मल प्रोसीजर है वो फॉलो करना है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आई। तो अब इसके बाद हम लोग डिस्कस करते हैं, टॉपिक है हमारे पास अगला बैंडविड्थ ऑफ रेजोनेंस, ठीक है। तो बात ये आती है कि रेजोनेंस की बैंडविड्थ बोला किसे जाता है। आपको एक बात समझ में आती है कि जब वेलोसिटी रेजोनेंस आता है, मतलब पी की वैल्यू एग्जैक्ट ओमेगा नॉट हो जाती है, तब एवरेज पावर जो होती है वो मैक्सिमम होती है, ठीक है। तो बैंडविड्थ ऑफ रेजोनेंस ये बोला जाता है कि वो फ्रिक्वेंसी रेंज है पी की, मतलब वो वैल्यूज की रेंज है कि भाई यहाँ से यहाँ तक पी की वैल्यू हो सकती है, जिसमें कि जो पावर है वो अपनी मैक्सिमम वैल्यू के हाफ हो, मैक्सिमम वैल्यू के हाफ जो कॉर्नर्स होंगे। अभी देखो हम ग्राफ से समझेंगे, ज्यादा बढ़िया तरीके से समझ में आएगा, देखना जरा। बैंडविड्थ ऑफ रेजोनेंस ध्यान से देखना, जैसे कि मैं इधर बना देता हूँ, ये ऐसा मैंने ग्राफ बना दिया, ये बात समझ में आती है। ये मैंने ग्राफ बनाया है एवरेज पावर और फ्रिक्वेंसी पी के बीच। तो एवरेज पावर कब मैक्सिमम होगी, जब पी की वैल्यू ओमेगा नॉट हो जाएगी। हम बोल रहे हैं कि बैंडविड्थ ऑफ रेजोनेंस वो होगा, वो सेट ऑफ फ्रिक्वेंसीज है, तो यहाँ से यहाँ तक फ्रिक्वेंसी वेरी कर सकते हैं, जब जो एवरेज पावर है वो अपनी मैक्सिमम वैल्यू के कितने तक पहुँच जाए, आधे तक। तो लगभग आधा इसका यहाँ पे आ रहा है, तो ये वाली बना लेते हैं। यहाँ पर कुछ फ्रिक्वेंसी होगी ये P1, और ऐसी यहाँ पर ये कुछ फ्रिक्वेंसी होगी P2। तो ये जो जितनी विड्थ है यहाँ पर फ्रिक्वेंसीज की रेंज है, this is called bandwidth of resonance, ठीक है। तो अब हम लोग ये निकालेंगे कैसे, ये क्या है पी एवरेज बाई टू, तो वो फ्रिक्वेंसीज निकालनी है बेसिकली हमको जिसपे कि पावर जो है वो मैक्सिमम के आधा हो। तो ध्यान से देखना, हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं कि आ, किसी फ्रिक्वेंसी पी पर पावर होती है M F naught square R P square upon omega naught square minus P square का whole square plus four R square P square. अब this should be half of P average max. P average max अभी देख रहे थे हम लोग कैसे निकालते थे कि पी की वैल्यू ओमेगा नॉट रख दो क्योंकि वेलोसिटी रेजोनेंस पे हो रहा है, तो P M F naught square R P square और ये पी स्क्वायर की जगह रख दी हमने ओमेगा नॉट स्क्वायर अपॉन में जब ये हो जाता था जीरो और यहाँ आता था फोर आर स्क्वायर और ये omega naught square, omega naught square से ओमेगा नॉट स्क्वायर कट गया, आर से आर कट गया। अब इसके बाद हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, एम एफ नॉट स्क्वायर से ये भी कैंसिल आउट हो जाएगा, इसको लिख सकते हैं हम लोग कैसे कि omega naught square minus P square का whole square plus four R square P square Is equal to cross multiply करके बस थोड़ा अरेंज कर रहे हैं, ये हो जाएगा एट और यहाँ पर ये eight R square P square, ठीक है। जब इसको हम थोड़ा उधर लेके जाएंगे, उसका सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा omega naught square minus P square का whole square is equal to four R square P square. तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं क्या कि omega naught square minus P square is equal to plus minus two R P. तो यहाँ से हमारे पास दो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएंगी, तो दो हर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन पी की दो वैल्यूज देगी, तो कुल मिला के चार वैल्यूज आएंगी, उनमें से दो को नेग्लेक्ट करना है। ये पिछले लेक्चर जैसी ही बात है। तो अब हम लोग इससे इक्वेशंस बना लेते हैं, कौन कौन सी इक्वेशन बनेंगी देखना। एक तो हमारे पास P square plus two R P minus omega naught square is equal to zero, और एक बनेगी P square minus two R P minus omega naught square is equal to zero, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन बन गई। अब इस वाली इक्वेशन के रूट क्या क्या होंगे, p is equal to minus two R plus minus square root of four R square plus four P four omega naught square upon two. इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा minus R plus minus square root of R square plus omega naught square. ऐसे जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ से पी की दो वैल्यूज आएंगी, वो क्या क्या होंगी, एक तो होगी हमारे पास, इस पे हमने माइनस लगा लिया था तो यहाँ पे आएगा ये आर, ये plus minus square root of R square plus omega naught square, ठीक है। अब इसमें से जो नेगेटिव फ्रिक्वेंसीज है उनको हम नेग्लेक्ट कर देंगे, तो नेगेटिव फ्रिक्वेंसी इसमें कौन सी है, minus R minus square root of R square plus omega naught square वाली। तो अपने काम की जो वो पी वन और पी टू है वो क्या है, जैसे P one is equal to हम लिख सकते हैं R plus square root of R square plus omega naught square, और ऐसे यहाँ से आएगी एक, वो क्या आएगी P two is equal to ये आर, उसमें तो एक प्लस वाला ही है, तो यहाँ पे हम लोग ये लिख सकते हैं minus R plus R square, ये दिस, क्योंकि ये वाला जो टर्म है ये आर से बड़ा है तो कुल मिला के पॉजिटिव आएगा। ऐसे यहाँ पे क्या आएगा R plus square root of R square plus omega naught square. अब हमको निकालनी थी बैंडविड्थ, ये बैंडविड्थ क्या हो जाएगी, जैसे हम इसको लिख सकते हैं ना bandwidth this is equal to P two minus P one, ठीक है। तो कुल मिला के this bandwidth is equal to P two minus P one करेंगे तो ये और ये कट जाएगा, बस बचा क्या टू आर। तो बैंडविड्थ जो होती है रेजोनेंस की वो किस पर डिपेंड करती है, सिर्फ जो मीडियम के ऊपर, डैम्पिंग कोएफिशिएंट के ऊपर, that is equal to two R. ये बात आपको समझ में आई, सिंपल सा टॉपिक था बैंडविड्थ ऑफ रेजोनेंस, चाहो तो फॉर्मूला याद रख सकते हो, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। ये चीज जरूर याद रखना कि किसको बोलते हैं बैंडविड्थ होती क्या है रेजोनेंस की, ठीक है। ये बात आपको समझ में आई। अब आगे के टॉपिक में हम लोग देखते हैं क्वालिटी फैक्टर। तो आगे जो हमें टॉपिक पढ़ना है वो क्या है हमारे पास, क्वालिटी फैक्टर। तो क्वालिटी फैक्टर मैं एक बार आपको पढ़ा चुका हूँ डैम्प्ड ऑसिलेटर के टाइम पे, ठीक है। तो उस टाइम मैंने बताया था आपको कि क्वालिटी फैक्टर क्यों, इसको लिखते कैसे, इस, इसका मतलब क्या होता है कि कोई भी ऑसिलेटर कितने लंबे समय तक कितने अच्छे से अपनी जो oscillation है उनको रिटेन कर पाता है। तो इसको लिखते कैसे हम लोग, quality factor is equal to two pi times energy stored in the system और ये भी हम क्या लेंगे, एवरेज। और ऐसी नीचे क्या है, divided by energy lost per period, ये भी एवरेज ही लेना है। आप ध्यान से देखो, जो भी ऐसा ऑसिलेटर होगा जो कि अपने हर पीरियड में जितनी कम से कम एनर्जी लॉस्ट कर रहा है, उसकी oscillation उतने लंबे समय तक रिटेन रहेंगी, उतनी ज्यादा अच्छी oscillation बोली जाएंगी। उन्हीं को ऐसे क्वालिटी फैक्टर से हम लोग लिख रहे हैं, वही इस फॉर्मूले से भी दिख रहा है कि जितनी कम एनर्जी लॉस करेगा उतनी ज्यादा क्वालिटी फैक्टर होगी, जितनी ज्यादा उसके अंदर एनर्जी स्टोर होगी उतना ज्यादा क्वालिटी फैक्टर होगा। ये बात आपको समझ में आ रही है? तो अब हम सिंपली निकाल लेते हैं ये लोग कि भाई फोर्स ऑसिलेटर के अंदर एनर्जी स्टोर कितनी होती है सिस्टम में और पर पीरियड वो कितनी लॉस करता है। ठीक है, तो सबसे पहले ऊपर वाली क्वांटिटी निकाल रहे हैं, energy stored in the system. कौन कौन सी एनर्जीज हैं सिस्टम के पास? काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी क्या लिखेंगे हम लोग, हाफ एम वी स्क्वायर, यानी कि half m d x by d t का होल स्क्वायर। और ऐसे ही पोटेंशियल एनर्जी क्या लिखेंगे, हाफ के एक्स स्क्वायर। और के इसमें क्या होता था, उस, उसमें जब हम लिखते थे तो एम ओमेगा नॉट स्क्वायर के बराबर होता था के, ठीक है, क्योंकि omega naught is equal to under root K by M, और इंटू में एक्स स्क्वायर ये लिख दिया ऑसिलेटर के लिए। अब इसके बाद क्या करना है, इन्हीं के हमें एक्सप्रेशन वगैरह सब पता ही है, बस एक्स चाहिए। तो एक्स भी हमको पता है क्या होता था, F naught upon square root of omega naught square minus P square का whole square plus four R square. और ऐसे ये वाला भी याद है हमें d x by d t वाला वेलोसिटी, तो इसको लिख लेते हैं हाफ एम, ये d x by d t की जगह क्या आ जाएगा, F naught square P square, ये होल स्क्वायर करना है क्योंकि इसका finally omega naught square minus P square का whole square plus four R square P square. और ऐसे इधर क्या आएगा, plus half m omega naught square, और इस एक्स की जगह मैं क्या लिख लूंगा, F square upon omega naught square minus P square का whole square plus four R square P square, ये हो गया। ठीक है, अब इसके बाद क्या करना है, कुछ कॉमन आ सकता है तो कॉमन ले लेते हैं। ये क्या था, एम एफ नॉट, ये भी एम एफ नॉट था, तो अब इसको ले लेते हैं बाहर हम लोग, क्या क्या आ जाएगा, एम एफ नॉट स्क्वायर आ जाएगा और डिवाइडेड बाई टू आ जाएगा, और ये भी आ जाएगा पूरा omega naught square minus P square का whole square plus four R square P square. ठीक है, और इधर अब क्या बचेगा, इसमें से बचा पी स्क्वायर और उसमें से ओमेगा नॉट स्क्वायर, ये बचता है। ठीक है, ऐसे नीचे वाला निकाल लेते हैं, energy lost per period. Energy lost per period को हम लोग क्या लिख सकते हैं कि <coughs> power into time period of one oscillation, ऐसे लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते? और अच्छे से लिखना चाहें तो हम इस पावर को क्या लिख सकते हैं, ये किसकी वजह से, कौन सा वाला फोर्स है जो कि एनर्जी लॉस्ट करा रहा है, वो डैम्पिंग फोर्स, उसको उसकी जो पावर होगी वो हम क्या लिख सकते हैं, B d x by d t, ये फोर्स इंटू वेलोसिटी, यानी कि फिर से d x by d t, तो d x by d t का होल स्क्वायर कर दूं, इंटू में टाइम पीरियड क्या होता था उसका टू पाई बाई पी, ठीक है, उस फ्रिक्वेंसी पर डिपेंड करेगा पी पर। अच्छा, उसके बाद हम लोग क्या करते हैं कि इसको हम लोग कुछ रीअरेंज करके लिख लेते हैं बस। जैसे इस बी को मैं क्या लिख सकता हूँ, हमारे पास ये होता था ना r is equal to B by two M, तो इसकी मदद से मैं बी को लिख सकता हूँ टू एम आर। अब इसमें से जो भी जो ये टू आर है मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ कि one upon tau, where tau is the relaxation time of damped oscillator. उसमें लिखते थे ना हम जब E is equal to E naught E power minus two R T वाली इक्वेशन आती थी कि भाई वन अपॉन ई टाइम्स कितनी देर में घट जाएगी एनर्जी, तो उसको हम लोग क्या लिखते थे, आ, इसको इस वाले टाइम ऐसे लिखते थे tau is equal to one upon two R. तो ऐसे ही हम लोग यहाँ पे कर लेते हैं, इसकी जगह मैं लिख सकता हूँ फिर एम अपॉन टाउ। तो यहाँ पे मेरे पास ये हो जाएगा M upon tau into D X by D T का होल स्क्वायर, और D X by D T का होल स्क्वायर को मैं इसी इसी की तरीके से लिख दूंगा। ये क्या आ जाएगा F naught square P square और अपॉन में omega naught square minus P square का whole square plus four R square P square, और साथ में क्या चल रहा है टू पाई अपॉन पी, ठीक है। अब इसी के जैसा देखते हैं इसको भी, एक तो ये एम एफ नॉट स्क्वायर और ये नीचे वाला टर्म, ऐसे यहाँ पे एम एफ नॉट स्क्वायर और नीचे वाला टर्म दोनों में सेम ही आ रहा है, ठीक है। तो इसको हम लोग थोड़ा सॉल्व करते हैं आगे, देखना इक्वालिटी फैक्टर क्या बनेगा। Q is equal to two pi, energy stored कितनी आई हमारी, ये इसको लिख दिया एम एफ नॉट स्क्वायर। अच्छा साथ ही साथ एक और चीज अभी थोड़ी सी मिसिंग है इसमें, जैसे हम D x by D T लिखते थे तो एक वो भी तो टर्म थी cos P T minus theta वाली, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई में cos square P T minus theta आएगा, और ऐसे यहाँ पे मल्टीप्लाई में एक्स स्क्वायर की वजह से sine square P T minus theta आएगा, ठीक है। तो ऐसे ही जब हम यहाँ पे करेंगे तो यहाँ पे पी स्क्वायर के साथ में एक्चुअली वो कॉस स्क्वायर वाली टर्म और है, और ऐसी इसके साथ में ओमेगा नॉट स्क्वायर के साथ में साइन स्क्वायर वाली टर्म और है। देखना यहाँ पे cos square P T minus theta, ऐसी प्लस यहाँ पर ये sine square P T minus theta, और साथ में क्या था ओमेगा नॉट स्क्वायर, ठीक है। अच्छा जब आप इसका एवरेज लेते हो, क्योंकि हमें यहाँ पे लिखा हुआ energy stored in the system, average निकालनी है, एवरेज लोगे तो कॉस स्क्वायर पीटी का हाफ आएगा, ऐसी sine square PT minus theta का हाफ आएगा, तो कुल मिला के इसमें से भी हाफ, इसमें से भी हाफ कॉमन आएगा, तो यहाँ पे लास्ट में आके वन अपॉन फोर हो जाएगा। तो इसको हम ऐसे लिख पाएंगे कि एम एफ नॉट स्क्वायर और ये नीचे four omega naught square minus P square का whole square plus four R square P square, ठीक है। और यहाँ पे क्या हो जाएगा फिर उसके बाद P square plus omega naught square, ठीक है। अब ऐसी नीचे वाले में भी जब हमने ये dx by dt का होल स्क्वायर लिखा था तो यहाँ पे साथ में cos square pt minus theta और आता। फिर जब हम इसका एवरेज लेंगे तो एवरेज लेने के बाद यहाँ पे cos square pt minus theta की वजह से एक वन अपॉन टू आएगा, उस वन अपॉन टू से ये टू कट जाएगा और क्या आ जाएगा फिर m अपॉन टाउ, ये F naught square P square, नीचे omega naught square minus P square का whole square plus four R square P square और मल्टीप्लाई में पाई अपॉन पी, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है आपको। अब इसके बाद क्या करना है देखना, अब इसी चीज को लिख लेते हैं बस, एम एफ नॉट, देखना ध्यान से, यहाँ पे भी एम एफ नॉट स्क्वायर है, यहाँ पे भी एम एफ नॉट स्क्वायर है, ये वाला टर्म ये वाला टर्म जब डिवाइड करेंगे कैंसिल आउट हो जाएगा। ऐसे ही ये जो डिनोमिनेटर में ये टर्म्स आ रही है दोनों के, ये भी कैंसिल आउट हो जाएंगी। तो फाइनली मैं लिखूंगा क्या देखना, टू पाई टाइम्स ऊपर वाले में से बचेगा ये P square plus omega naught square by four, और ऐसी नीचे वाले में से क्या बचेगा, ये टाउ बचेगा एक तो वन अपॉन टाउ, और एक क्या बचेगा ये पी स्क्वायर और साथ के साथ वो पाई, और एक ये और बचेगा ये पी, ये पी और रह गया, इस पी को भी डिवाइड में लिख लेते हैं, ठीक है। अब हम लोग इसको कैसे लिख सकते हैं, ध्यान से देखना, आ, ये पाई से एक पाई कैंसिल आउट हो गया, ये टू से एक बार ये टू चला जाएगा, फिर मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ ना हाफ, उसके बाद देखना इस पी स्क्वायर से इनमें डिवाइड मार रहा हूँ, ये बचेगा one plus omega naught by P का होल स्क्वायर, और फिर ये पी टाउ को मैं ऊपर मल्टीप्लाई में लिख रहा हूँ। तो फाइनली हमारे पास इस फोर्स्ड ऑसिलेटर के लिए ये क्वालिटी फैक्टर निकल के आया। कोई फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं है बिल्कुल भी, मेरी बात समझ में आई आपको? तो बस ये ये मेथड पता होना चाहिए कि भाई क्वालिटी फैक्टर ये होता है, बस पूरा फॉर्मूला ये कोई रटने की जरूरत नहीं है, ठीक है। मेरी बात समझ में आ गई आपको? तो इसी के साथ ये जो forced oscillation वाला पार्ट है ये यहाँ पे होता है हमारा खत्म। इसके बाद के जो लेक्चर्स होंगे वो हमारे वेव्स वाले पार्ट से स्टार्ट होंगे। सबसे पहले हमारा स्टार्ट होगा वेव्स ऑन अ स्ट्रिंग, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। तो इसी पे हम इसको खत्म करते हैं। Thank you.